BCA एक ऐसा degree course जो कि आपका आईटी इंडस्ट्री में एंट्री का गेटवे है। और अगर आपकी टेंथ या ट्वेल्थ कंप्लीट हो चुकी है तो मैक्सिमम लोग, इवन आपके रिश्तेदार, बड़े भाई और जो भी फैमिलियर लोग होंगे, वो सब आपको रिकमेंड कर रहे होंगे कि भाई अब एज अ ग्रेजुएशन BCA को चूज करो, क्योंकि फ्यूचर इसी में ही है। जिसे सुनने के बाद आपके दिमाग में काफी सारे सवाल आ रहे होंगे कि एक्चुअल में BCA है क्या, BCA का मतलब क्या है, BCA में क्या क्या चीजें आती है, BCA का Syllabus क्या है, एडमिशन प्रोसेस क्या है, और अगर मैं BCA कर लेता हूं तो क्या मैं एक अच्छी खासी सैलरी पे या फिर मेरा क्या Roadmap होने वाला है जिसकी मदद से मैं अपना करियर सेट कर सकता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम इन्हीं सभी टॉपिक्स पे डिस्कशन करने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा कि BCA एक्चुअल में है क्या, BCA में आपको पढ़ाई क्या जाता है, एडमिशन प्रोसेस क्या होता है, और एक कंप्लीट Roadmap की हम बात करेंगे जिसमें आप BCA की मदद से कैसे एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर की जर्नी को तय कर सकते हैं। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इंफॉर्मेशन होने वाला है। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे सबसे पहले सवाल पे डिस्कशन करते हैं कि BCA एक्चुअल में है क्या। देखो, BCA का पूरा मतलब होता है Bachelor of Computer Application, जो कि एक degree course है जिसे आप ट्वेल्थ कंप्लीट होने के बाद करते हो। जब आप ट्वेल्थ कंप्लीट करते हो तो आपको कैटेगरी चूज करनी पड़ती है बेस्ड ऑन ग्रेजुएशन कि आपको बीए करना है, बीकॉम करना है, बीएससी करना है या फिर कोई इंजीनियरिंग कोर्स करना है, आईआईटी करनी है। तो बहुत सारी चीजें आपके सामने होती है जिसमें मैक्सिमम लोग आपको रिकमेंड कर देंगे BCA करो। अब BCA एक्चुअल में है क्या ये समझ लेते हैं। देखो, आज के डेट में अगर हम सबसे बड़ा मार्केट अभी देखें तो वो है आईटी इंडस्ट्री का, जिसमें आप देखते हो कि कोडिंग, सॉफ्टवेयर या फिर एप्लीकेशंस। आज के टाइम में आप देख लो आपके फोन से लेके कंप्यूटर में या फिर बाहर में जितनी भी चीजें हैं वो कहीं ना कहीं टेक्निकल है और वो सारी चीजें बिलोंग करती है आईटी से। तो देखो, इतना सबको पता है कि आईटी में स्कोप है, लेकिन होता क्या है कि मान लो आपने ट्वेल्थ कॉमर्स से कर रखी है या फिर ट्वेल्थ जो है आपकी आर्ट्स है, तो अगर आप बीटेक करने जाते हो तो बीटेक में दो कंडीशन है। एक तो बीटेक की जो फीस है वो काफी ज्यादा होती है क्योंकि बेस्ड ऑन वो इंजीनियरिंग कैटेगरी है तो उसकी जो फीस है वो काफी ज्यादा होती है। दूसरा क्या है कि वो डिमांड करते हैं कि आपका प्रॉपर साइंस बैकग्राउंड होना चाहिए, प्रॉपर मैथ होनी चाहिए ट्वेल्थ में आपके पास। तो जो कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स जो कि स्विच करके आईटी वाली फील्ड में जाना चाहते हैं तो वो बीटेक नहीं कर सकते। दो रीजन, एक फीस और एक ही कैटेगरी। लेकिन BCA जो है, BCA क्या है, वो एक गेटवे है जो कि आपको ये नहीं बोलता कि आप प्रॉपर साइंस से होने चाहिए। अगर आप कॉमर्स साइड से हो या फिर आर्ट साइड से हो या फिर साइंस से हो तब तो है ही, तो आप BCA करते हो जो कि आपका entry gate होता है आईटी फील्ड के लिए। अब BCA में आपको कराया क्या जाता है, BCA यानी कि मैंने बताया Bachelor of Computer Application, इसमें एक्चुअल में पढ़ाई क्या जाता है। तो देखो, सबसे पहली चीज तो आप ये समझ लो कि अगर आप नॉन मैथ बैकग्राउंड से हो तो यहाँ पे आपको एक मैथ का एडिशनल सब्जेक्ट मिलता है। एक चीज़ और ध्यान रखिए कि हर एक कॉलेज के हिसाब से Syllabus होता है, ज़रूरी नहीं कि जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वही चीज़ आपको पढ़ाई जाए। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे थोड़ी बहुत जो एडवांस चीज़ें हैं, जैसे कि कोई प्राइवेट कॉलेज है तो वो क्या करेगा कि आज की डेट में जो डिमांडेबल लैंग्वेज चल रही है, लाइक पाइथन चल रही है, रूबी चल रही है, कोई ऐसी लैंग्वेज चल रही है तो उसे आपको पढ़ाया जाएगा। तो मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ कि इसमें आपको पढ़ाया क्या क्या जाता है। सबसे पहले अगर हम बात करें BCA की, तो इसमें आपके टोटल छः सेमेस्टर होते हैं। एक साल का पूरा आपका टाइम नहीं होता, इसमें छः छः महीने के आपके छः सेमेस्टर होते हैं जो कि तीन साल का टाइम कवर करते हैं। अब इसमें जो पहला और दूसरा सेमेस्टर होता है, इसमें जो बेसिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी है, लाइक मैं बात करूँ ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया या फिर सी लैंग्वेज हो गया। सी लैंग्वेज जो है वो मदर ऑफ ऑल लैंग्वेजेस है, मतलब जितने भी आज के टाइम में हम कोडिंग लैंग्वेज देखते हैं तो इन सब की मदर ऑफ लैंग्वेज बोली जाती है सी लैंग्वेज, जो कि पहली लैंग्वेज थी कोडिंग के बेसिस पे। तो आपको सी लैंग्वेज बताई जाएगी, आपको यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताया जाएगा, इसके अलावा फ्लो चार्ट वगैरह क्या होता है, एल्गोरिथम्स क्या होता है, इनके बारे में बताया जाता है। साथ ही बिट एंड बाइट का कॉन्सेप्ट कैसे काम करता है, ऑक्साडेसिमल, हेक्साडेसिमल, ये सब चीजें क्या होती है, ये सब आपको बताया जाता है। इसके साथ ही कॉमन टर्म होता है जिसमें आप वेबसाइट डिजाइन या वेबसाइट डेवलप कैसे करते हो उससे रिलेटेड टर्म्स आपको बताया जाता है, जैसे कि डेटाबेस हो गया, H T M L, C S S, JavaScript, और कुछ कॉलेजेस में पी एच पी भी कवर किया जाता है, कुछ में नहीं करते। तो आपका जो वेबसाइट डिजाइनिंग से रिलेटेड जो पार्ट है वो आपको कवर कराया जाएगा। और इसके साथ ही कुछ कॉलेजेस में कुछ कराते हैं कुछ नहीं कराते। मशीन लर्निंग जो होती है जैसे असेंबली लैंग्वेज वगैरह हो गई, और भी कुछ एक आध चीज़ें आप ले लो, तो वो सब चीज़ें आपको कराई जाती है। मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें कुछ आपको कोडिंग लैंग्वेजेस कराई जाएगी, कुछ आपको जो वेब डिजाइनिंग या वेब डेवलपिंग से रिलेटेड लैंग्वेजेस है वो बताया जाएगा, ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्क कराया जाएगा, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है और bit and byte, algorithm, flow chart, ये सब चीजें आपको BCA में कराई जाती है। अब ये सब करने से क्या बेनिफिट है कि अगर मैं बात करूँ एक कोडर की जो कि आईटी फील्ड में काम करता है, तो उसका माइंड शार्प होता है एल्गोरिथम, और या फिर मैं बात करूँ कि उसको जो भी कोडिंग करके एक एग्जीक्यूशन अटेम्प्ट करवाना है, तो वो सारी चीजों के लिए आपका माइंड शार्प होना चाहिए और एल्गोरिथम को समझना आपको आना चाहिए। तो BCA की जो जर्नी होती है आपकी, इसमें इन्हीं सब चीजों पे आपको प्रिपरेशन कराई जाती है ताकि आप इन सब चीजों को समझ सके और इनसे रिलेटेड एग्जीक्यूशन कर सके। इसके साथ ही जो आपका लास्ट सेमेस्टर होता है BCA में, उसमें एक ट्रेनिंग पर्पज से समझ लो कि आपको एक प्रोजेक्ट दिया जाएगा जिसके थ्रू आप एक बड़े लेवल पे पूरी जो चीजें आपने सीखी है BCA की जर्नी में, BCA के कोर्स में, तो उसमें जो जो चीज़ आपने सीखी है उसके बिहाफ पे एक प्रोजेक्ट आपसे बनवाया जाएगा जिससे आप इंटरव्यूज के लिए प्रिपेयर हो जाते हो। तो यहाँ पे भी हमने दो बातों को समझा कि BCA क्या है और BCA में आपको पढ़ाया क्या जाता है। BCA क्यों इंपॉर्टेंट है तो आप समझ ही गए कि चाहे आप आर्ट्स से हो, कॉमर्स से हो, साइंस से हो, आपको एक entry gate मिल जाता है आईटी इंडस्ट्री के लिए।
अब यहाँ पे बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस क्या होता है। देखो इस पॉइंट को भी समझना, ज्यादातर जो फेमस कॉलेजेस होते हैं वो एंट्रेंस टेस्ट रखते हैं, जिसमें आपको टेस्ट देना होता है और टेस्ट में अगर आप क्वालिफाई होते हो तो आपका एडमिशन पॉसिबल हो पाता है। इसके अलावा कुछ कॉलेजेस है वो मेरिट लेवल पे आपको जो है वो एडमिशन प्रोवाइड करते हैं। जैसे आपके ट्वेल्थ में बहुत अच्छे मार्क्स आ रखे हैं, 80, 90 या फिर 95% परसेंटेज है, तो मेरिट के बेसिस पे भी आपको वहाँ एडमिशन दे दिया जाता है। और तीसरी कैटेगरी में जो ओपन यूनिवर्सिटीज होती है उनमें आपको सिंपली एडमिशन मिल जाता है, कोई वहाँ पे एंट्रेंस या मेरिट का टेंशन नहीं होता। तो अगर आप ओपन या डिस्टेंस लर्निंग करते हो, मतलब जिसमें आपको कॉलेज ना जाना पड़े, वीक में एक दिन कॉलेज चले गए आप ज़्यादा से ज़्यादा, और घर से ही आप स्टडी कर रहे हो, तो अगर वैसा आप करते हो जो कि ओपन यूनिवर्सिटीज़ में पॉसिबल होता है, जिसे हम डिस्टेंस लर्निंग बोलते हैं, तो वो अगर आप करते हो तो उसमें आपको एंट्रेंस या मेरिट का प्रॉब्लम नहीं होता। सो आई होप कि जितने भी बेसिक टर्म्स है BCA से रिलेटेड वो आपको क्लियर हो गए होंगे। लाइक BCA क्या है, BCA का Syllabus, एडमिशन प्रोसेस, ये सब चीज़ें आपको क्लियर हो गए होंगे। अब बात करते हैं कि अगर BCA की मदद से आपको एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर या डेवलपर बनना है तो उसके लिए क्या Roadmap होना चाहिए। सबसे पहले आपको BCA कंप्लीट करना है। आप BCA कंप्लीट करते हो, उसके बाद आपको इंटर्नशिप करनी है। कई बार क्या होता है, प्राइवेट कॉलेजेस है तो वही आपको इंटर्नशिप दिला देंगे, आपको जॉब भी प्रोवाइड कर देंगे अगर अच्छे कॉलेज में, प्राइवेट कॉलेज में आप पढ़ रहे हो तो। तो आपको करना क्या है कि BCA कंप्लीट होने के बाद या तो इंटर्नशिप या तो जॉब आपको लेनी है। इसके बाद क्या करना है कि ओपन यूनिवर्सिटी से आपको एमसीए ज्वाइन कर लेना है, जो कि होता है masters of computer application. BCA से फर्दर स्टडी जो हम बात करें वो होता है एमसीए। तो आपको एमसीए ज्वाइन कर लेना है और साथ ही साथ जॉब या इंटर्न जो भी आप कर रहे हो वो करते रहना है। जब आपकी एमसीए कंप्लीट हो जाती है तो आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटी ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि एमसीए के बेसिस पर डिमांड ज़्यादा है। तो एमसीए कंप्लीट होने के बाद आपके करियर ऑप्शन ज़्यादा खुल जाते हैं। साथ ही आपको ट्राई करना है जब आपके एमसीए कंप्लीट हो जाती है उसके बाद, क्योंकि आपको दो साल या तीन साल का जो भी आपका एमसीए होगा तो उसके बेसिस पे आपको एक एक्सपीरियंस भी मिल जाएगा, तब तक आप BCA करने के बाद जॉब कर रहे हो। तो एमसीए कंप्लीट करने के बाद आपको एमएनसी कंपनीज में ट्राई करना है। एक बार एमएनसी यानी मल्टीनेशनल कंपनी में आपकी एंट्री हो गई तो समझ लो कि आपका जो सैलरी है वो बीस हजार से पचास हजार पहुंचने में देर नहीं लगेगा। और अगर आप तीन चार साल अच्छे से टिक के इसमें लग जाते हो एज अ सॉफ्टवेयर डेवलपर की पोस्ट पे जाने के लिए, या फिर कोडिंग के थ्रू आप अपने लेवल को अचीव करते रहते हो किसी भी एक प्रॉपर लैंग्वेज पे, तो आप ये समझ लो कि पाँच साल या चार साल का आपका टाइम लेगा, लेकिन उस टाइम पीरियड तक आप एक लाख रुपए से लेके दो तीन लाख रुपए की सैलरी तक पहुंच सकते हो। और ये जेन्युइन बात है क्योंकि मेरे खुद जो बुआ के लड़के हैं वो खुद as a software developer work कर रहे हैं, और मेरे दो तीन फ्रेंड्स भी हैं तो वो भी जो है as a software developer work कर रहे हैं और उनकी सैलरी भी वन लाख और वन लाख अबव है। सो आई होप कि दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर की है ये आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.